तो दोस्तों, क्या आपको पता है यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग हर साल करीब पाँच लाख से भी ज्यादा बच्चे भारत में एक हज़ार यूपीएससी की सीट की दौड़ में शामिल होते हैं, लेकिन इंटरव्यू के बाद करीब चार लाख निन्यानवे हजार बच्चे खाली हाथ रह जाते हैं। आज भारत का हर दूसरा बच्चा यूपीएससी क्लियर करके आईएएस बनने का सपना देखता है और वहीं दोस्तों इस सपने को उड़ान देते हैं ये कोचिंग इंस्टीट्यूट। लेकिन ये सपने से ज्यादा एक बहुत बड़ा ट्रैक है, क्योंकि छह से आठ साल तैयारी करने के बाद एक यूपीएससी स्टूडेंट के पास सिर्फ डिप्रेशन और खुद की काबिलियत पर सवाल करने के अलावा कुछ भी नहीं बचता है। आज स्टडी आईक्यू में कोचिंग पढ़ाने वाले अमित किलो सर जब यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे तो उन्हें कई बार डिप्रेशन का सामना करना पड़ा था और वहीं छह से सात साल तैयारी करने के बाद जब उनका सिलेक्शन नहीं हुआ तो उनके लिए वो बेहद मुश्किल समय हो चुका था। लेकिन आज अमित सर बेहद सक्सेसफुल टीचर हैं और उनको हिस्ट्री की काफी अच्छी नॉलेज है और वो काफी सक्सेसफुल हैं। लेकिन दोस्तों, हर किसी को अपनी लाइफ में दोबारा चांस नहीं मिलता है और वो दोबारा सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। इसी तरह अगर हम जम्मू के रहने वाले रजत सामियाल को देखें तो उन्होंने छह बार यूपीएससी का अटेम्प्ट दिया, इसके बाद भी वो सफल नहीं हुए। इसके बाद वो काफी ज्यादा डिप्रेस्ड हो गए थे और उन्होंने ट्वीट पर ट्वीट किया जो काफी ज्यादा वायरल हुआ था। तो दोस्तों, अब बात यहाँ पर आकर रुक जाती है कि ये सपने देखने की उड़ान आखिर आती कहाँ से है। तो दोस्तों, इसकी शुरुआत होती है आपके घर से ही। कुछ बच्चे अपनी पेरेंट्स की उम्मीदों को पूरा करने के लिए तैयारी के लिए निकल जाते हैं और कुछ नाम, पैसा और पावर को देख करके इसकी तैयारी शुरू कर देते हैं और इन सपनों में दम भरने का दावा करते हैं ये कोचिंग इंस्टीट्यूट जो कि यूपीएससी की तैयारी कराते हैं। वहीं आज पूरे भारत में लगभग साढ़े छह सौ से ज्यादा कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं, जिसमें सबसे ज्यादा दिल्ली में करीब एक सौ अठहत्तर कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं, जिसमें सबसे पहले फेमस जगह मुखर्जी नगर, ओल्ड राजेंद्र नगर और लक्ष्मी नगर आता है। और इसके बाद सबसे ज्यादा कोचिंग इंस्टीट्यूट केरला में है एक सौ ग्यारह। वहीं यूपीएससी की तैयारी कराने में यह कोचिंग इंस्टीट्यूट करीब एक से दो लाख रुपए की फीस लेते हैं करीब सात से नौ महीने के कोर्स के लिए। इसके अलावा कुछ ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं जो कि कुछ सब्जेक्ट ही पढ़ाया करते हैं और उसके वो पचास हजार से एक लाख रुपए के बीच में चार्ज किया करते हैं। वहीं दोस्तों, साल दो हज़ार दस में करीब दो लाख सत्तर हजार बच्चों ने यूपीएससी की एक हजार तैंतालीस सीटों के लिए तैयारी की थी और वहीं वो आंकड़ा बढ़ के करीब दो गुना हो गया था दो हज़ार चौदह में। करीब चार लाख इक्यावन हजार बच्चों ने यूपीएससी की तैयारी की थी तेरह सौ चौसठ सीटों के लिए और ये आंकड़ा और ज्यादा बढ़ गया। साल दो हज़ार उन्नीस में करीब पाँच लाख अड़सठ हजार बच्चों ने यूपीएससी की तैयारी की थी और सीट से इस बार काफी कम थी, करीब नौ सौ सत्ताईस सीट थी। तो सिर्फ नौ सौ सत्ताईस सीट के लिए करीब पाँच लाख बच्चे तैयारी कर रहे थे। अगर हम पर स्टूडेंट रेशियो देखें तो करीब एक सीट के लिए लगभग साढ़े छह सौ बच्चे तैयारी करते हैं। यहाँ पर आपका सक्सेस प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री परसेंट से भी कम हो जाता है। इसके साथ इतने कम सीटों में तैयारी करने के लिए बच्चे वो कोचिंग इंस्टीट्यूट चुनते हैं जिसमें किसी ने यूपीएससी क्लियर किया हो, मतलब जहाँ से टॉपर निकले हों।
और इसी का फायदा कोचिंग इंस्टीट्यूट उठाते हैं। वहीं साल 2016-17 में यूपीएससी टॉपर नंदनी के आर जब यूपीएससी क्लियर की तो कई सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट ने अपनी वेबसाइट्स में उनका नाम छाप दिया। हालांकि उन्होंने बाद में क्लियर किया कि उन्होंने इन किसी भी इंस्टीट्यूट से तैयारी नहीं की थी। इसके साथ अगर हम ये केस देखें तो अनमोल शेर सिंह बेदी जिनकी रैंक सेकंड थी, उनके साथ भी कुछ ऐसा ही इंसिडेंट हुआ। आनंदवर्धन रैंक सेवन, श्वेता चौहान रैंक एट, इनके नामों को भी कई सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट ने अपने पैम्पलेट में दिखाए ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे उनके वहां एडमिशन ले सकें। वहीं अगर दोस्तों साल 2017 में देखें यूपीएससी के करीब 990 सीटों का जब रिजल्ट आया तो तीन बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट ने अपने अलग अलग नंबर से दिए और अगर इन नंबर्स को आप टोटल करके देखें तो ये टोटल नंबर ऑफ सीट से भी ज्यादा हो जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये तीन कोचिंग इंस्टीट्यूट क्या पूरे इंडिया में टोटल सिलेक्शन दे रहे हैं? ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो इंडिया में ज्यादातर जो कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं वो फेक स्टडी करा रहे हैं या वो फेक मार्केटिंग के दम पे अपनी कोचिंग चलाते जा रहे हैं, क्योंकि सीट से इतनी ज्यादा कम है कि ज्यादातर बच्चों का सिलेक्शन तो नहीं ही होना है। और इसके बाद ये कोचिंग इंस्टीट्यूट और नए आइडियाज यूज करते हैं, जैसे कि स्टार टीचर को अपने इंस्टीट्यूट में हायर कर लेना और उनको एक से पांच करोड़ के बीच सैलरी भी दी जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे उस स्टार टीचर को देख के उनके इंस्टीट्यूट में एंट्री लें। और यहाँ पर स्टार टीचर काफी बड़ा गेम प्ले करते हैं। आज अपने कोचिंग को प्रमोट करने के लिए ये स्टार टीचर एप्पल और नाइकी की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी यूज करते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बताते हैं आपको, जैसे कि एप्पल कभी अपने प्रोडक्ट पर फोकस नहीं करता है कि एप्पल के फोन में ये ये एसेसरीज हैं। वो बताता है कि अगर आप एप्पल का फोन यूज करते हैं तो आप काफी क्लासी लगेंगे। इसी तरीके से नाइकी भी अपनी पर्सनैलिटी बेचता है और यही काम ये कोचिंग इंस्टीट्यूट के स्टार टीचर भी कर रहे हैं। ये ये नहीं बताते कि हम आपको ये ये चीज पढ़ाएंगे या इन इन सब्जेक्ट में हेल्प दिया जाएगा। वो ये बताते हैं कि अगर आप आईएएस बन जाओगे तो इस तरीके की पावर आ जाएगी। आपको ज्यादातर टीचर कहते हैं कि भारत में जॉब होती है तो सिर्फ आईएएस ऑफिसर्स की। और वहीं 22 से 25 साल का लड़का जब इन टीचर्स को देख के मोटिवेट होता है तो वो इन्हीं कोचिंग में जाके एडमिशन लिया करता है। आप दोस्तों कोई भी वीडियो इन टीचर्स का उठा के देख लीजिए, उन्होंने सिर्फ प्रमोशन किया है। वो बच्चों को मोटिवेट करते हैं और बताते हैं कि जॉब है तो आईएएस जैसी, आईएएस के पास बहुत पावर होता है। इसके अलावा दुनिया में कोई जॉब ही नहीं एग्जिस्ट करती है और बच्चे ज्यादातर मोटिवेट होके ही इन कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाकर एडमिशन ले लेते हैं। यही आज का काला सच है। आज दोस्तों भारत का कोई भी यूपीएससी पढ़ाने वाला टीचर ये नहीं बात करता कि अगर आपका यूपीएससी में सिलेक्शन नहीं हुआ तो आगे को आप लाइफ में क्या करोगे, क्योंकि दोस्तों 99% बच्चों का सिलेक्शन तो होना ही नहीं है, ये तो हार्ड रियलिटी है। लेकिन इसके ऊपर कोई बात नहीं करना चाहता है क्योंकि उन्हें पता है इसके बाद बच्चे एडमिशन ही नहीं लेंगे।
वहीं Indian Council of Medical Research के एक सर्वे ने बताया कि भारत के 12 से 13 परसेंट बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं वो साइकोलॉजिकल, बिहेवियरल या फिर इमोशनल इश्यूज से सफर कर रहे हैं। इसके साथ ही इंस्टीट्यूट ऑफ ह्यूमन बिहेवियर और एलाइड साइंसेज के प्रोफेसर ओम प्रकाश बताते हैं कि उनके साथ सबसे ज्यादा काउंसलिंग के लिए वो बच्चे आते हैं जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यूपीएससी की तैयारी करते समय बच्चा सबसे कट जाता है, वो अपने पेरेंट्स से भी दूर रहता है, वहीं फ्रेंड सर्कल भी छोड़ देता है, उसके कोई रिलेशन नहीं होते हैं, जिस वजह से वो बिल्कुल अकेला तैयारी करता है। हालांकि दोस्तों तैयारी का यही सबसे अच्छा तरीका होता है, लेकिन अगर उस तैयारी में सक्सेस नहीं मिलती है तो उनके बारे में कभी कोई बात नहीं करता है। आखिर क्यों साढ़े पाँच लाख बच्चे भारत में आज इन जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं, जबकि भारत में कई सारे स्कोप्स आज खुले हुए हैं। वहीं दोस्तों आज आप यूट्यूब कर सकते हैं, आप डेटा साइंसेज के स्ट्रीम में जा सकते हैं। इसके अलावा आज भारत में हर फील्ड में मौके हैं, तो क्यों आज भारत के ज्यादातर बच्चे इन्हीं कुछ लाइन्स की तरफ जा रहे हैं। आज यूपीएससी की तैयारी कर रहा बाईस साल का बच्चा अगर छह से सात साल तैयारी करता है तो उसने अपना पूरा यंग लाइफ खो दिया है, और उसके बाद अगर उसका सिलेक्शन नहीं होता है तो उसको पूरे लाइफ ये अफसोस रहता है कि मैंने तैयारी किया लेकिन मैं उस काबिल नहीं था कि उस एग्जाम को क्लियर कर पाया। वहीं दोस्तों एग्जाम में फेल होने के बाद मोटिवेशन के बारे में कोई बात नहीं करता है। मैं इस वीडियो में एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ कि आईएएस और पीसीएस की तैयारी करना गलत नहीं है, ये भारत की मोस्ट रेपुटेड जॉब्स हैं, लेकिन क्या सब लोग इसकी तैयारी करें? क्या आप दूसरों को देखा देखी तैयारी शुरू करने तो नहीं जा रहे हैं? मेरा तो मानना है सिर्फ उन्हीं को तैयारी करना चाहिए जो खुद को इस लेवल के या काबिल समझते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के आखिरी में ये कहना चाहता हूँ कि भारत का कोई भी यूपीएससी एस्पायरेंट अगर कई साल तैयारी किया है और उसका सिलेक्शन नहीं हुआ है और अगर वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता है इस प्लेटफॉर्म पे तो आप हमें मेल कर सकते हैं, हम आपसे जरूर कनेक्ट होंगे और स्टोरी हम इस वीडियो में लेके आएंगे, क्योंकि आजकल कोई भी इसके निगेटिव एस्पेक्ट के बारे में बात भी नहीं करना चाहता है। वहीं पूरे यूट्यूब पर आपको हजारों सक्सेस स्टोरीज मिल जाएंगी यूपीएससी एस्पायरेंट की, लेकिन आपको गिने चुने एक दो स्टोरीज भी नहीं मिलेंगी जो कि फेल हो गए इन यूपीएससी की तैयारी में। तो अगर आप अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें कर सकते हैं। और अगर आप दोस्तों यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो जरूर उसके निगेटिव एस्पेक्ट को भी देखिए और वहीं लाइफ का आपके पास जरूर एक बैकअप प्लान होना चाहिए। तो दोस्तों मैं लास्ट में इतना कहना चाहता हूँ कि प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि इसके निगेटिव एस्पेक्ट भी लोगों को पता चल सकें, ताकि वो पॉजिटिव और निगेटिव दोनों को देखते हुए सही डिसीजन लाइफ में ले सकें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।